नमस्कार, मैं संजीव समीर शिक्षक चौपाल के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। और इस चैनल के माध्यम से आप सभी लोग हमेशा ही शिक्षा, शिक्षक और शिक्षा विभाग से संबंधित खबरों को देखते रहे हैं, आगे भी देखते रहेंगे। आज इसी कड़ी में विद्यालय में बाल संसद का गठन कैसे हो, कैसे बाल संसद का कार्य होता है, कैसे उसका गठन किया जाता है, उसके क्या इतिहास हैं और इस से क्या लाभ होंगे, इन सब के बारे में आज देखते हैं एक विशेष रिपोर्ट।
दोस्तों, बाल संसद विद्यालय के बच्चों का एक ऐसा मंच है जहां उन्हें विद्यालय, समाज, परिवार, स्वास्थ्य, शिक्षा और अपने अधिकारों की बात खुलकर कहने की स्वतंत्रता होती है। इसके जो उद्देश्य हैं, आइए उसके बारे में जानें। विद्यालय विकास में बच्चों की सक्रिय भागीदारी सुनिश्चित करना, नेतृत्व निर्णयन एवं संप्रेषण क्षमता का विकास करना, विद्यालय में शैक्षणिक वातावरण का निर्माण करने में सहयोग प्राप्त करना, बाल उन्मुख विद्यालय चाइल्ड फ्रेंडली स्कूल की परिकल्पना को जीवंत रूप प्रदान करना। अब आइए जानते हैं इसके इतिहास के बारे में कि यह इसकी शुरुआत कहाँ से हुई और कैसे हुई। नालंदा जिले में बाल संसद के गठन की शुरुआत यूनिसेफ प्रायोजित स्पीड कार्यक्रम के अंतर्गत वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में की गई थी। दो हज़ार नौ में सर्व शिक्षा अभियान कार्यक्रम से संपूर्ण भारत को आच्छादित किए जाने के उपरांत बिहार के सभी प्राथमिक मध्य विद्यालयों में बाल संसद गठन का प्रावधान किया गया। बिहार को देश का पहला राज्य बनने का गौरव प्राप्त हुआ, जहां पर हर विद्यालय में बाल संसद के गठन का प्रावधान किया गया है और इसका गठन हुआ। संप्रति नालंदा के सभी विद्यालयों में बाल संसद का गठन प्रत्येक वर्ष हो रहा है, किंतु उसकी शत प्रतिशत सक्रियता के बारे में दावा नहीं किया जा सकता है। आइए दोस्तों, अब हम इसके पृष्ठभूमि की ओर देखते हैं। विद्यालय एवं शिक्षा बच्चों के लिए है तो उन्हें बच्चों की दृष्टि से ही देखा जाना चाहिए। अतः बाल अधिकार पर एक नज़र आवश्यक है। तो बाल अधिकार क्या है, पहले हम उसे समझेंगे। बच्चों के मानवाधिकार को बाल अधिकार कहते हैं।
इसका प्रयोग हम लोग कहाँ कहाँ करते हैं। जीवन जीने के लिए अधिकार, पहला हक है जीने का, अच्छा खाने पीने का, लड़का हो या लड़की हो, सेहत सबकी अच्छी हो। संरक्षण का अधिकार, संरक्षण के अधिकार के तहत आ, कहा गया है, फिर हक है संरक्षण का, पोषण से है रक्षण का, श्रम व्यापार या बाल विवाह नहीं करे बचपन तबाह। सहभागी सहभागिता का अधिकार, तीसरे हक की बात करें, सहभागिता से से उसे कहें, मुद्दे हों उनसे जुड़े तो बच्चों की भी बात सुने। विकास के अधिकार, चौथा हक विकास का, जीवन में प्रकाश का, शिक्षा हो गुणवत्ता युक्त, मनोरंजन पर डर से मुक्त। तो दोस्तों यहाँ तक हम लोग देख लिए कि बाल अधिकार क्या है नहीं है, इसे एक श्लोक के माध्यम से प्रस्तुत किया गया था। अब देखते हैं बाल संसद विद्यालयों में जरूरी क्यों हैं और इस पर आ, कैसे इसको लागू करेंगे, तो ये सब के बारे में आगे हम जानते हैं। बच्चों में जीवन कौशल का विकास करने के लिए यह बहुत ज़रूरी है। बच्चों के संपूर्ण व्यक्तित्व का विकास करने के लिए विद्यालय को आनंदमयी और सुरक्षित और साफ सुथरा रखने के लिए यह बहुत ही आवश्यक है। बाल संसद का गठन कैसे किया जाए? विद्यालय में सभी बच्चों की एक सभा बुलाकर उसे वर्गवार बैठाएं। गठन के पूर्व संयोजक शिक्षक द्वारा बाल संसद के बारे में विस्तृत चर्चा करें। बाल सभा द्वारा एक प्रधानमंत्री और एक उप प्रधानमंत्री का चुनाव करें। दोनों पदों में से कोई एक पद छात्रा द्वारा भरा जाएगा, इस चीज़ का ख्याल रखा जाए। और बाल संसद का गठन कैसे किया जाता है यह अब हम लोग जा, आगे जानते हैं। प्रत्येक वर्ग का पांच समूह में वितरण किया जाएगा। उसके बाद समूह वितरण के लिए उपस्थित पंजी का वर्ग क्रमांक आधार होगा। जैसे क्रमांक एक पहला समूह, क्रमांक दो दूसरा समूह, क्रमांक तीन तीसरा समूह, क्रमांक चार चौथा समूह, क्रमांक पाँच पांचवा समूह तथा इसी प्रकार अगले क्रमांकों पर का क्रम चलता रहेगा। समूह के नाम महापुरुष, नदी, फूल, पहाड़ इत्यादि के नाम पर रखे जा सकते हैं। बाल संसद का गठन कैसे किया जाए इस पर हम लोग प्रकाश डालते हैं। प्रत्येक समूह में एक मंत्री और एक उप मंत्री का चयन समूह के सदस्यों द्वारा किया जाएगा। प्रत्येक समूह में एक छात्र और एक छात्रा मंत्री या उप मंत्री का दायित्व संभालेंगे। इसके बाद सभी मंत्री और उप मंत्रियों की बैठक प्रधानमंत्री द्वारा बुलाकर दायित्वों का बंटवारा किया जाएगा। बाल संसद का कार्यकाल एक वर्ष का होगा। शैक्षणिक वर्ष के प्रथम माह में इसका गठन अनिवार्य रूप से कर लिया जाए।
मंत्रिमंडल में कौन कौन आते हैं उसके बारे में हम लोग जानें कि इसमें कौन कौन सदस्य होते हैं और कौन कौन इसमें भाग लेते हैं। पहला है प्रधानमंत्री, दूसरा उप प्रधानमंत्री, तीसरा शिक्षा मंत्री, चौथा है उप शिक्षा मंत्री सह मीना मंत्री, अनिवार्य रूप से छात्रा होनी, होनी चाहिए। पांचवा है स्वास्थ्य एवं स्वच्छता मंत्री, छठा है उप स्वास्थ्य एवं स्वच्छता मंत्री, सातवां है जल एवं कृषि मंत्री, आठवां है उप जल एवं कृषि मंत्री, नौवां है पुस्तकालय एवं विज्ञान मंत्री, दसवां है उप पुस्तकालय एवं विज्ञान मंत्री, दसवां है सांस्कृतिक एवं खेल मंत्री और बारहवां है उप सांस्कृतिक एवं खेल मंत्री। अब इसमें सहयोग समिति की क्या भूमिका है उस पर भी हम लोग चर्चा करें। मंत्रियों के सहयोग के लिए प्रत्येक कक्षा में एक छात्र एवं एक छात्रा का चयन बाल संसद द्वारा सक्रिय सदस्य के रूप में किया जाएगा। इस प्रकार प्राथमिक विद्यालय में दस और मध्य विद्यालय में सोलह सदस्यीय टीम होगी। विद्यालय में विद्यार्थियों की संख्या कम होने पर एक छात्र अथवा एक छात्रा ही सीमित समिति के सदस्य होंगे। मंत्रिमंडल के कार्य और उसके दायित्व के बारे में हम लोग यहाँ समझते हैं। प्रत्येक प्रधानमंत्री और उप प्रधानमंत्री का जो कार्य है उनसे संबंधित हम लोग यहाँ उसकी चर्चा करते हैं। प्रत्येक पंद्रह से तीस दिनों पर मंत्रियों की बैठक बुलाना एवं पिछले कार्यों पर चर्चा तथा आगे की कार्यों की योजना का निर्माण करना। प्रत्येक तीन महीने पर विद्यार्थियों की आम बैठक करना, प्रत्येक मंत्री के कार्यों की समीक्षा करना और उपयोगी निर्णय लेना। विद्यालय शिक्षा समिति और माता समिति की बैठक में बाल संसद द्वारा उठाए गए मुद्दों को रखना और उनके समाधान हेतु समिति से आग्रह करना। बैठक की कार्यवाही पंजी संधारित करना। मंत्रिमंडल के कार्य एवं दायित्व के अंतर्गत प्रधानमंत्री एवं उप प्रधानमंत्री के क्या कार्य हैं और उनके क्या दायित्व हैं उसे समझें। समूह के दिनवार कार्यों का बंटवारा करना, विशेष अवसरों पर विद्यालय में समारोह का आयोजन करना, विशिष्ट व्यक्तियों के विद्यालय आने पर बाल संसद के सदस्यों को मिलवाना, सभी मंत्री, उप मंत्री और मॉनिटर से अपने अपने बैज लगवाना सुनिश्चित करना। उप प्रधानमंत्री का दायित्व प्रधानमंत्री को सहयोग करना और उनकी अनुपस्थिति में उनके सभी कार्यों को करना। अब आते हैं शिक्षा मंत्री के कार्य पर। बाल पंजी तैयार करना, अद्यतन करने के लिए शिक्षक और विद्यालय शिक्षा समिति को सूचना हासिल करवाना, बच्चों की सहायता के अनामांकित और लगातार विद्यालय नहीं आने वाले बच्चों को विद्यालय से जोड़ने का प्रयास करना, सभी वर्ग कक्ष को आकर्षक बनवाना, सभी बच्चों को घर पर पढ़ने के लिए प्रेरित करना, वर्ग कक्ष में निःशक्त बच्चों को समान अवसर उपलब्ध कराना, शैक्षणिक शैक्षिक कार्य में शिक्षकों का सहयोग करना, सूचना पट पर आज का विचार अंकित करना। उसके बाद आते हैं उप शिक्षा मंत्री सह शिक्षा मीना मंत्री का कार्य एवं दायित्व को समझते हैं। शिक्षा मंत्री के कार्यों में सहयोग प्रदान करना, प्रत्येक महीने में बच्चों की उपस्थिति चार्ट तैयार कराकर हरा, पीला, लाल स्टार लगाना, बालिकाओं का विद्यालय में नामांकन करवाना, मीना की कहानियाँ सुनाना सुनाना और सुनना, घर के कार्यों में बालक बालिकाओं को समान रूप से भागीदार होने के लिए प्रेरित करना, लगातार समीक्षा करते रहना कि कितने बच्चे को नामांकित कराया गया है, कितने बच्चे को विद्यालय छोड़ने से रोका गया है। मंत्रिमंडल के कार्य एवं दायित्व के अंतर्गत स्वास्थ्य एवं स्वच्छता मंत्री एवं उप स्वास्थ्य एवं स्वच्छता मंत्री का जो कार्य है उन्हें यहाँ प्रस्तुत किया जा रहा है। बच्चों की सहायता से पूर्ण विद्यालय परिसर, शौचालय आदि की सफाई करवाना, कम से कम पंद्रह दिन में एक बार वर्ग कक्ष की धुलाई करवाना, प्रत्येक दिन कमरे एवं बरामदे को पोछा करवाना, वर्ग कक्ष एवं परिसर में जगह जगह पर कूड़ेदान की व्यवस्था करना, शौचालय के पास जल की सुलभता सुनिश्चित करना, बच्चों के कपड़े, नाखून, बाल, दांत, शरीर को की जांच करना एवं उन्हें साफ रखने की आदत डलवाना, स्वच्छता सामग्री को उचित स्थान पर रखना और बच्चे को उसके उपयोग की आदत लगवाना, प्राथमिक उपचार किट्स को ठीक से रखना, शौचालय के पास साबुन रखना और बच्चों के प्रयोग की आदत डलवाना, मध्याह्न भोजन के पूर्व साबुन से हाथ धुल धुलाई की व्यवस्था करना, शौचालय इस्तेमाल का तरीका बताना, विद्यालय में सुई धागा और बटन की व्यवस्था रखना। इसके साथ ही जल एवं कृषि मंत्री, उपजल एवं कृषि मंत्री के कार्य एवं दायित्व, विद्यालय में पेड़ पौधे लगाना या लगवाना, बच्चों से फूलों की क्यारी बनवाना, प्रत्येक बच्चों से उसके द्वारा लगाए गए पौधे की देखरेख सुनिश्चित करना या कराना, अलग अलग विद्यार्थी समूहों के बीच विद्यालय परिवार
परिसर को बांटकर उसकी साफ सफाई और उसकी सौंदर्यीकरण की प्रतियोगिता आयोजित करवाना, बागवानी हेतु प्रयोग में आने वाले सामग्री को सुरक्षित रखना, सभी वर्ग कक्ष के सामने में पेयजल घड़ा बाल्टी में रखना या रखवाना और उससे पानी निकालने एवं पीने के बर्तन को भी रखना, पेयजल स्रोत के पास सफाई का पूरा ध्यान रखना, बागवानी की जगह नहीं रहने पर गमले में फूल लगवाना। पुस्तकालय एवं विज्ञान मंत्री या उप पुस्तकालय एवं विज्ञान मंत्री के कार्य एवं उसके दायित्व। बच्चों के पुस्तकालय की किताबें पढ़ने की आदत डलवाना, विद्यालय के पुस्तकालय में उपलब्ध पुस्तकों की सूची बनाना, विद्यार्थियों तक पुस्तकों की पहुंच सुनिश्चित करना, विद्यालय में इस अखबार की व्यवस्था शिक्षकों या अभिभावक की मदद से करना, बच्चों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण उत्पन्न करने हेतु शिक्षकों की सहायता से छोटे छोटे वैज्ञानिक प्रयोगों की व्यवस्था करना, शिक्षकों की मदद से कम से कम पाठ्य पुस्तकों में वर्णित सभी प्रयोगों को करने कराने की कोशिश करना, विज्ञान किट्स को कक्ष में सजा कर रखना और बच्चे को उसके उपयोग हेतु प्रेरित करना। अब आते हैं हम लोग कला संस्कृति एवं खेल मंत्री एवं उप संस्कृति एवं खेल मंत्री के कार्य एवं दायित्व को देखते हैं। प्रत्येक दिन विद्यालय में चेतना सत्र का संचालन करना, समूहवार अलग अलग दिन चेतना सत्र का आयोजन करना, विद्यालय में शिक्षक शिक्षक के नहीं पहुंचने पर भी ससमय चेतना सत्र प्रारंभ करना, प्रतिदिन चेतना सत्र में विद्यालय शिक्षा समिति और माता समिति के सदस्यों या ग्रामीणों को बुलाना, खेल की घंटी में व्यवस्थित ढंग से खेलने पर बल देना, सप्ताह में एक दिन शनिवार को सांस्कृतिक गोष्ठी का आयोजन करना, वार्षिक खेल प्रतियोगिता का आयोजन करवाना, विशेष दिवस एवं राष्ट्रीय त्योहारों के अवसर पर समारोह आयोजित करवाना, प्रभात फेरी, नामांकन रैली या साफ सफाई रैली, स्वच्छता स्वास्थ्य रैली इत्यादि का आयोजन करवाना, बाल अखबार या पत्रिका निकलवाना। इसके साथ ही हम बाल संसद के निष्कर्ष पर पहुंचते हैं और इसके क्या निष्कर्ष हैं इसको हम लोग जानते हैं। इस प्रकार विद्यालय में सशक्त शैक्षिक व्यवस्था शैक्षणिक व्यवस्था और वातावरण के निर्माण में बाल संसद की महत्वपूर्ण भूमिका से इनकार नहीं किया जा सकता। अगर विद्यालय में बाल संसद सक्रिय है तो बच्चों की नियमितता एवं उनका ठहराव सुनिश्चित करने में शिक्षकों को बड़ी सहायता मिलती है। साथ ही बच्चों के लिए जीवन उपयोगी उत्तम कोटि की शिक्षा का लक्ष्य भी पूर्ण होता है। बच्चों में समस्त
बच्चों में समस्त आवश्यक जीवन कौशल का विकास भी सुनिश्चित होता है। तो ये था बाल संसद और बाल संसद के कार्य, बाल संसद का गठन और इससे संबंधित इतिहास और बहुत सारे तथ्य जो कि हम सभी शिक्षक को जानना चाहिए। और इन सभी चीज़ों को आपके समक्ष रखते हुए मुझे अच्छा लग रहा है। इन्हीं शब्दों के साथ आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो को अगर आपको अच्छा लगा तो आप इसे शेयर करें, लोगों तक पहुंचाएं ताकि दूसरे शिक्षक, बच्चे और इसको इससे लाभान्वित हो सके। बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत।